नियोश्कार आप देख रहे हैं The People Voice, मैं हूँ आपके साथ रुपल शर्मा, आईए रुप करते हैं खबरों की और टॉप में किसानों की बर्सों पुरानी मांग को लेकर किसान निता रदन खोकर के नित्रतों में लोगों ने एडियम को ग्यापन सौपा और जमल लदी का पानी बनास में डालने की बात कही उन्होंने कहा कि टॉप जिले के किसानों की मांग को सरकार बजट में ले और भूशना करें नहीं तो जिले के हजारों किसान सड़कों पर उतरेंगे और अंगोलन करेंगे उन्होंने कहा कि अगर हमारी मांग पूरी होती है तो अजमेर जैपुर और टॉप जिलों की पेजल के लग पूरे तरह से समाथ हो जाएगी साथ ही किसानों को सिंचाई का पानी भी मिलने लगेगा जिसे पूरे शेत्र में हरित क्रांती का संचार होगा उन्होंने कहा कि मानसून कमजोर रहने के कारण ना तो लोगों को पेजर पूरा मिलता और ना ही जिले के किसानों को सिंचाई का पानी ऐसे में सरकार से दर्खोस्त है कि चम्मल नदी का पानी बदास में डाले और इसे बजट में शामिल करे इस मौके पर प्रेलाग, खरेठा, सूरज शेरावर्थ, मोनुजैन, बंशी खाती, रोडुनाई और बद्री देवंदा समेट कई किसान मौजूद रहे माहिपुरा के लामबा हरी सिंग स्थित बंशी वाले मंदिर में चल रहे कारिक्रम में गुरु देव रामलखंदास महराज ने कहा कि सभी लोग रामचरित मानस के आदर्शो ओब ने जीवन में उतारे बच्चो को अच्छे संसकार देश साथ ही इसी तरह के कारिक्रम आयुजित करते रहे जिसे श्रद्धारू का भगवान से जड़ाव बना रहे समारों में यग्य भगवान की महा आर्ती करने के बाद प्रसादी वित्रण की गई वही पुजारी दिनेश पारसर ने बताया कि सौसर पर भगवान मंसी वाले की जाकी भी सजाई गई इस उसर परमंडल सदस्य भरतलार शर्मा, हनवान तिवारी, किशन माली, राजेश राओ, महावीर प्रसाद पारसर, हंसराज सैनी, गजानन प्रजापत, रमेश और भैरो कुमार समेट का इलोग मौजुद रहे राजसमन के नादवार अस्थित गुंजो और ग्राम पंचायर में खेट को पानी पिलाने के दौरान कुवे में गिरने से गाधेड व्यक्ति की मौत हो गई जहां कुलिस ने ग्रामेडों की मदद सेशाओ को बाहर निकाला और पोस्ट मार्टम के लिए बिजवाया जानकारी के नुसार म्रतक सोहन गमेती रात के समय में अपने खेट में पानी पिलाने के लिए गया था जो अंधेरे में कुवे में गिर गया वहीं कुवे में गिरने से आवाज आने पर ग्रामेड मौके पर गए लेकिन अंधिरा होने की चलते बच्चाने में काम्याब नहीं होए। सोचना के बाद मौके पर पहुची पुलिस ने ग्रामेडों पी मदसे शौको बाहर निकाला और पोस्ट मार्टम केरी भिजवाया। उदर खंटा के बाद से परिवार में कहरा मच गया। लमसम आट बाट बजे निकाले इंको अब पुलिस थाने से वो भी आ रहे है विजे कुमार जी और अब हम होस्पिलल जा रहे है पीम करवाने के लिए। समस्त गाम माशीर मोजूद है भी। पारिवारी कोई लड़े वगेरा निये। खेती करें तो और कम लमसम पोने साथ बजे आये ते देखने पानी तूटा तो नहीं फिर फिर फिसलने से अंदर गिरें। न कोई लड़े है न कोई जगरा है पारिवारी कोई समिशा निये। जिसमें एक दुकांगार ने दूसरे पर चाकू से हमला कर दिया। जानकारी अनुसार बस टेंट ने बाहर सबजी की दुकान लगाने वाले हूँ माशंकर और महींध्र के बीट ज़गों लगाने को लेकर विवाद हो गया। जहां महेंदर ने उमाशंकर वाचापू से बार कर दिया। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने घंटना का जाइजा लिया और घायल यूअप को स्पताल पहुंचाया। वहीं घायल की हालत बिगडने परोदैपूर रैफर कर दिया गया। हाला के अभी तक दोनों परिवारों के और से कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं कराई गई है। फिलहाल मामला पुलिस के नुसंधार में है। अब तक कोई रिपोर्ट प्राप नहीं हुई है। रिपोर्ट प्रात होने पर कारोई की जाए। समेर काई लोग मौजूद रहे। बुलिडिक में फिलाल इतना ही। देखते हैं ये गपी परवाइस। प्रात है।